फ्रेंड्स, कल जो मैंने वीडियो अपलोड किया था, उसमें मैंने बनाया था आलू तंदूरी सैंडविच। तो जो मैंने वो तंदूरी मेयोनीज़ जो लगाई थी ना, वो मैंने घर में ही बनाई थी। बनती तो ये सेम ही जो हम मेयोनीज़ बनाते हैं ना, वैसी ही बनती है। थोड़ा सा मसाले का फेरबदल है इसमें। तो ये मैंने घर में बनाई थी फ्रेंड्स, एकदम बाहर जैसा इसका टेस्ट आता है। बाहर से हम लाते हैं यही मेयोनीज़, कितना महँगा मिलता है, बहुत ज़्यादा महँगा मिलता है। तो आप घर में ही बना सकते हैं और किचन में जो हम डेली यूज़ में मसाले यूज़ करते हैं ना, दाल और सब्ज़ी में, वही मसाले हमको बाहर से इसमें कुछ भी महँगा वाला मसाला नहीं डालना है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, एकदम बाहर जैसा टेस्ट रहता है इसका, बाहर जैसा ही लुक रहता है इसका। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए बनाते हैं ये तंदूरी मेयोनीज़। तो इसके लिए मैंने एक बाउल में डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो हर चीज़ का क्वांटिटी आप बढ़ा दीजिएगा। थोड़ा सा मैंने अदरक का पाउडर डाला है, सौंफ डाल दिया है, जीरा पाउडर डाला है और ये मैं डाल रही हूँ गरम मसाला, ये काली मिर्ची का पाउडर डाला है और ये मैंने डाल दिया है लहसुन पाउडर। तो आपके पास गरम मसाला नहीं है, अगर तंदूरी मसाला है तो और भी बेस्ट है, इसमें और अच्छी सी टेस्ट आने लगेगा तंदूरी मसाले का। तो मेरे पास गरम मसाला था, तंदूरी मसाला नहीं था, वो मैंने डाल दिया था और ये मिक्स कर दिया है और इसे रख देंगे साइड में। अभी मैंने मिक्सी का बड़ा जार ले लिया है, उसमें मैं आधी कटोरी दूध डाल रही हूँ। तो दूध आधा है और एक कटोरी हमें इसमें तेल डालना है, मतलब दूध का डबल इसमें तेल डालना है। तो तेल से ही ज़्यादातर मेयोनीज़ बनती है। और ये मैंने डाल दिया है विनेगर, डेढ़ चम्मच मैंने इसमें विनेगर डाल दिया है। और ये मैं डाल रही हूँ इसमें डेढ़ ही चम्मच चीनी डाल रही हूँ। तो मेयोनीज़ जैसे बाहर से लाते हैं ना, खट्टी मीठ, खट्टी थोड़ी सी मीठी, और ये काला नमक डाल दिया है, तो वैसा ही इसका टेस्ट आएगा चीनी डालने से। और अभी इसे इसी से मिक्सी से पकड़ के थोड़ा सा हिला देना है, मिक्स कर देना है। और जो हमने ये सूखा मसाला बना के रखा था वो मसाला इसमें डाल देना है। तो ये जो जीरा का पाउडर थोड़ा मोटा है, तो देखिए अभी ये पीस भी जाएगा इसमें। तो अभी इसे पीस लेना है और तब तक मिक्सी के जार को चलाना है जब तक ये गाढ़ा नहीं हो जाए। जैसे हम बाहर से मेयोनीज़ लाती गाढ़े लाते हैं, गाढ़ी रहती है ना, वैसी ही ये मेयोनीज़ बनती है। तो ये देखिए मैं चम्मच से आपको उठा के बता रही हूँ। ये हम इसे थोड़ी देर रखेंगे ना तो ये थोड़ी सी गाढ़ी और हो जाती है। तो ये मेयोनीज़ हमारी, इसका कलर देखिए कि सेम वैसी ही मेयोनीज़ है, इसकी खुशबू भी वैसी ही आ रही है और खाने में तो ये बहुत लाजवाब बनती है। बस इसमें तेल ये याद रखना है आपको कि आप इसमें सरसों का तेल यूज़ नहीं करिएगा, और अगर ये सोयाबीन ऑयल रहेगा तो बहुत अच्छा है, उसमें कोई भी खुशबू नहीं रहती है। तो वो तेल से अगर आप बनाएंगे तो मेयोनीज़ का सेम टेस्ट और सेम इसकी खुशबू आती है।
तो मैंने तो सींगदाने का तेल लिया था, मूंगफली तेल लिया है मैंने इसमें। और देखिए आपको मैं पास से भी दिखा रही हूँ, सेम ये मेयोनीज़ वैसी ही लग रही है। फ्रेंड्स, इसमें हमने कोई भी बाहर का मसाला यूज़ नहीं किया है, कुछ भी महंगी चीज़ इसमें यूज़ नहीं की है। जो हम डेली हमने सब्जी में, दाल में जो डालते हैं वही मसाले, और ये सबके घर में अवेलेबल रहते हैं ये मसाले। तेल, मिर्ची पाउडर, फिर नमक और दूध तो सबके घर में रहता ही है, जीरा पाउडर, इलायची पाउडर, गरम मसाला, ये सबके घर में रहता है। फ्रेंड्स, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए कि अभी ये थोड़ी देर में ये वापस कितनी गाढ़ी हो चुकी है, तो ये ऐसे ही रहती है। एक कंटेनर में भर के आप रख देंगे और बच्चों को जब भी कुछ बनाना है, जैसे पिज़्ज़ा बनाना है, ब्रेड या फिर आपको बर्गर बनाना है, यहाँ तक कि मैं तो इसे डोसे में भी यूज़ करती हूँ, इडली डोसे में मसाला इडली बनाती हूँ या डोसा बनाती हूँ, उसमें भी मैं इन्हें यूज़ करती हूँ। बहुत टेस्टी लगती है बाहर जैसी, और बच्चों की तो फेवरेट रहती है। मेयोनीज़ का नाम सुनेंगे ना बच्चे तो बच्चे भाग के आते हैं, नहीं खाने वाले भी इसकी खुशबू और टेस्ट के आगे वो भी खा लेते हैं कि इसका टेस्ट अच्छा है। मेयोनीज़ है तो बच्चे तो बहुत चाव से खाते हैं, बच्चे क्या बड़ों को भी बहुत पसंद आती है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये दूसरी मेयोनीज़ से बहुत अलग है क्योंकि इसमें गरम मसाला या फिर तंदूरी मसाला डाला जाता है, तभी इसका टेस्ट तंदूरी इसे बोलते हैं मेयोनीज़ या सॉस बोलते हैं फ्रेंड्स। और बहुत अलग इसका टेस्ट हो जाता है। जो मैंने वीडियो पहले अपलोड किए हैं मेयोनीज़ के तीन टाइप के, तो उसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगी, आप ज़रूर देखिएगा उसे भी। जो मैंने तीन तरह की मेयोनीज़ बनाई है, बहुत आसान है, घर के ही मसाले से बन गई। देखिए मैंने कोई भी सामान बाहर का नहीं लाया है फ्रेंड्स, तो आप ट्राई कीजिएगा, घर में ही बनाइए ये महंगी वाली मेयोनीज़ या सॉस। तो कल फिर आती हूँ ऐसी ही नई नई रेसिपी के साथ कुछ अलग लेके। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।